Monologue का क्या मतलब होता है ये आज के इस वीडियो में सीख लेते हैं। Monologue जो है वो आत्मगत भाषण को या एकालाप को कहते हैं। यानी कि कई बार आप कोई नाटक देखते हैं या कोई थिएटर में कोई ऐसा नाटक चल रहा होता है जिसमें एक ही व्यक्ति जो है वो एक लंबा सा भाषण देता है या किसी चीज़ के बारे में बहुत लंबा सा बोलता है। यानी कि उसके जो डायलॉग है, जैसे नाटक में क्या होता है कि एक डायलॉग एक पात्र ने बोला, एक एक ने बोला, फिर दूसरा दूसरे ने बोला, पर Monologue में एक ही व्यक्ति जो होता है वो लंबा चौड़ा एक भाषण जैसा नाटक करता है, उसको Monologue कहा जाता है। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि वह एक लंबे एकलाप में चला गया, यानी कि वो अकेला ही लंबे समय तक बोलता रहा है, किसी टॉपिक पर भाषण देता रहा, तो आप कहेंगे he went into a long monologue, he went into a long monologue. या अगर आप ये कहना चाहें कि कॉमेडियन ने चुटकुलों का एक लंबा एकलाप किया, तो आप कहेंगे the comedian gave a long monologue of jokes. या अगर आप ये कहना चाहें कि वह अमेरिका में जीवन के बारे में एक लंबे एकलाप में चला गया, तो आप कहेंगे he went into a long monologue about life in America.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।